आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Tata Steel स्टॉक के बारे में, चूंकि इस स्टॉक के क्वार्टरली रिजल्ट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को आने हैं और इससे पहले देखेंगे कि एमडी और सीईओ के तरफ से एक बड़ी बातें कही गई। ये जो हमने सेवन मेगा मर्जर देखा उसको लेकर के कि make sense to have simplified structure. इस स्ट्रक्चर को जो मेगा मर्जर किया गया है इसका मेन पर्पस है सारे कार्यों को सिंप्लीफाइड करना और जो एक माइलस्टोन है near around 40 million tons steel के, उसको 2030 तक के ड्यूरेशन में अचीव करना। इसके साथ ही देखेंगे सीएफओ कौशिक ने भी यही बात कही है कि Tata Steel merger will simplify management, help focus on business. और इस समय देखेंगे इसके दो सब्सिडरी टिन प्लेट और Tata Steel लॉन्ग प्रोडक्ट के रिजल्ट लॉस में रहे और इस समय स्टॉक के चार्ट को भी देखें तो थोड़ा वीक लग रहा है। हालांकि Tata Steel ही नहीं, ओवरऑल अगर इसको टेक्निकली देखेंगे तो मेटल सेक्टर भी इस समय डाउन ट्रेंड दिखा है। वन मंथ में देखेंगे तो माइनस फाइव परसेंट का, जहां देखेंगे तो वीकली टाइम फ्रेम में इस स्टॉक ने प्लस में ही रिटर्न दिए हैं zero point one zero percent और निफ्टी मेटल का रिटर्न निगेटिव में रहा है। तो यहां से अगर एक बाउंस बैक आता है तो श्योरली ये स्टॉक थोड़ा आउट परफॉर्म कर सकती है। लंबे अवधि के लिए देखेंगे इस स्टॉक में अगर आपका निवेश horizon more than two to three year के लिए है तो थ्री हंड्रेड तक के इजीली लेवल्स दिखेंगे। चूंकि इस समय ये स्टॉक देखेंगे तो जो वैल्यूएशन है वो काफी चीप है, पी थ्री के आसपास का है, ईपीएस जबकि मोर देन थर्टी है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बने रहे, बिल्कुल बने रहे, लेकिन जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर है वो 104 के ऊपर ही बाइंग करेंगे। थर्टी अक्टूबर को रिजल्ट है और रिजल्ट में भी थोड़ा बहुत एवरेज दिख सकता है, तो इस समय थोड़ा इग्नोर करें। अगर होरिजन आपका लॉन्ग टर्म है तो बिल्कुल भी पैनिक सेलिंग करने से बचेंगे। 104 के ऊपर सस्टेन करें तो पहला टारगेट 112 और दूसरा 130, जहां की स्टॉप लॉस आपको 98 के नीचे के स्टॉप लॉस को फॉलो करना है पोजिशनली, जबकि बाइंग 104 के ऊपर ही लेना है।